लेखक गणेश दत्त शर्मा।
पृष्ठ छप्पन, पाठ दस, मीठी सारंगी।
एक गाँव में एक सारंगी वाला आया। वह सारंगी बहुत अच्छी बजाता था। रात में जब उसने सारंगी बजाना शुरू किया, तब गाँव के बहुत से लोग इकट्ठे हो गए। सारंगी की मीठी आवाज़ और सारंगी वाले के बजाने की कला से गाँव के लोग दंग रह गए।
सब लोग कहने लगे, सब लोग कहने लगे, कैसी मीठी सारंगी है। पृष्ठ सत्तावन। आहा, कितना आनंद आ रहा है।
वहीं पास में बैठा हुआ भोला भी लोगों की ये बातें सुन रहा था। वह मन ही मन कहने लगा।
इन लोगों को सारंगी बहुत मीठी लगी, लेकिन मेरा तो मुँह मीठा हुआ ही नहीं। ये सब झूठे हैं।
थोड़ी देर बाद उसने सोचा कि शायद सारंगी वाले के पास बैठने से मुँह मीठा हो जाए। इसलिए वह सारंगी वाले के पास जाकर बैठ गया। रात के तीन चार बजे जब सारंगी वाले ने गाना बजाना बंद कर दिया, तब लोगों ने सारंगी वाले से कहा,
महाराज, आपकी सारंगी बहुत ही मीठी है, हमें बड़ा ही आनंद आया। दो चार दिन यहीं ठहरिए।
ये बातें सुनकर भोला मन ही मन झुंझलाया और सोचने लगा।
ये लोग झूठ तो नहीं बोल सकते। सारंगी मीठी ज़रूर है, पर मुझे न जाने स्वाद क्यों नहीं आया।
तब तक रात ज़्यादा हो गई थी, इस कारण लोग घर नहीं गए, वहीं चौपाल में सो गए। सारंगी वाले ने भी सारंगी पर खोली चढ़ाई और उसे अपने सिरहाने रखकर सो गया। पर भोला को चैन कहाँ था? जब लोग नींद में खर्राटे लेने लगे, तब उसने चुपके से उठकर वह सारंगी उठा ली और ऊपर का खोल उतारकर उसे जीभ से चाटा। कुछ स्वाद नहीं आया।
पृष्ठ अट्ठावन।
अब उसने सारंगी को खूब हिलाया।
उसके छेद को मुँह के पास लगाकर मुँह में उड़ेला, पर सारंगी से एक भी मीठी बूंद नहीं निकली। वह लोगों की बेवकूफ़ी पर बहुत ही झुंझलाया। अब की बार उसने सारंगी को गाँव से बाहर दूर ले जाकर फेंक दिया। वह लोगों की बेवकूफ़ी पर हंसता हुआ अपनी जगह पर आकर चुपचाप सो गया।
सवेरा होने पर जब सारंगी अपनी जगह पर नहीं मिली तो सब लोग और सारंगी वाला बड़े दुखी हुए। लोग कहने लगे, बड़ी मीठी सारंगी थी, पता नहीं कौन ले गया।
भोला इस बात को न सुन सका और गुस्से से बोला।
क्या खाक मीठी थी, मैंने तो उसे अच्छी तरह चाटा था, उसमें जरा भी मिठास नहीं थी। तुम सब लोग झूठे हो और बाबा जी की खुशामद करते हो।
लोगों ने पूछा,
पर सारंगी है कहाँ?
उसने कहा,
गाँव के बाहर पड़ी है।
लोगों ने भोला की बेवकूफ़ी पर सिर पीट लिया।
पृष्ठ उनसठ।
अभ्यास।
सारंगी की मिठास। गाँव वाले कहते थे, कैसी मीठी सारंगी है, इसका क्या मतलब है? सही बात पर सही का निशान लगाओ। सारंगी चखने पर मीठी थी।
सारंगी से निकलने वाली आवाज़ सुनने में अच्छी लगती थी।
सारंगी के आसपास मधुमक्खियाँ भिनभिना रही थीं।
अब तुम समझ गए होगे कि गाँव वाले सारंगी को मीठी क्यों कहते थे। अब बताओ, कड़वी बात का क्या मतलब होगा?
कहानी से
भोला ने क्यों सोचा कि सभी झूठ बोल रहे हैं?
भोला को सारंगी का स्वाद क्यों नहीं आया?
भोला ने किस-किस तरह से यह जानने की कोशिश की कि सारंगी मीठी है?
खोल। सारंगी वाले ने सारंगी पर खोल चढ़ाया और अपने सिरहाने रखकर सो गया।
सारंगी वाले ने अपनी सारंगी पर खोल क्यों चढ़ाया होगा? और किन-किन चीजों पर खोल चढ़ाया जाता है?
पृष्ठ साठ। गाओ बजाओ। सारंगी,
ढोलक,
इकतारा, बांसुरी,
तबला, शहनाई,
डफली,
सितार,
गिटार।
हारमोनियम,
यहाँ संगीत के बाजों के नाम लिखे हैं। इनमें से कुछ तार छेड़कर बजाए जाते हैं और कुछ हाथ से थाप देकर। इनके नाम सही जगह पर लिखो।
तार वाले, रिक्त स्थान।
थाप वाले रिक्त स्थान।
अन्य रिक्त स्थान।
कुछ नाम बच भी गए होंगे, उन्हें अन्य के नीचे लिखो।
इन
बाजों को जगह-जगह पर बजाया जाता है। सोच कर लिखो, इन जगहों पर क्या-क्या बजाया जाता है। रेलगाड़ी या बस में। रिक्त स्थान।
घर पर किसी अवसर पर रिक्त स्थान।
भजन कीर्तन में। रिक्त स्थान।
स्कूल में किसी अवसर पर रिक्त स्थान। पृष्ठ इकसठ।
चटखारे।
इस कहानी में मिठास की बात है। तुम्हें कौन-कौन सी मीठी चीजें अच्छी लगती हैं?
क्या खाने की चीज़ें सिर्फ़ मीठी ही होती हैं? मीठे के अलावा उनका और क्या-क्या स्वाद होता है?
अब यहाँ लिखी खाने पीने की चीजों को स्वाद के हिसाब से लगाओ। आम,
मिर्च का अचार,
जलजीरा,
नींबू,
शहद,
चीनी, दूध, करेला,
नमक, आंवला, अदरक।
रिक्त स्थान।
तुम इस तालिका में कुछ नाम अपने मन से भी जोड़ सकते हो।
यहाँ लिखे शब्दों को बोलकर देखो। बांसुरी, हंस।
बंसी, हंस,
अब यहाँ दिए गए शब्दों में चंद्र बिंदु या बिंदु लगाओ। चाँद,
चदन,
मगलवार,
मागना,
सुदर,
सांप,
झांसी,
झझट,
कक्कड़।
काप।
लेसन के बाद अब बारी है क्वेश्चन आंसर्स की। Class two Hindi chapter ten मीठी सारंगी, पेज नंबर फिफ्टी नाइन। भोला ने क्यों सोचा कि सभी झूठ बोल रहे हैं? भोला ने जब सारंगी को चाट कर देखा तो वह उसे मीठी नहीं लगी, इसीलिए उसे लगा कि सब झूठ बोल रहे हैं। भोला को सारंगी का स्वाद क्यों नहीं आया? भोला को सारंगी का स्वाद इसलिए नहीं आया क्योंकि सारंगी लकड़ी की बनी थी और लकड़ी बेस्वाद होती है। भोला ने किस किस तरह से यह जानने की कोशिश की कि सारंगी मीठी है। भोला ने सारंगी को पूरा चाटा, उसके बाद उसके छेद पर मुंह लगाकर इंतजार करता रहा कि वहां से कुछ मीठा रस गिरे, परंतु उसे कुछ हासिल नहीं हुआ। गांव वाले कहते थे, कैसी मीठी सारंगी है, इसका क्या मतलब है? सही बात पर सही का निशान लगाओ।
सारंगी से निकलने वाली आवाज़ सुनने में अच्छी लगती थी। अब तुम समझ गए होगे कि गांव वाले सारंगी को मीठी क्यों कहते थे। अब बताओ कड़वी बात का क्या मतलब होगा? जब कोई किसी को ऐसी बात कह दे जिससे किसी का दिल दुख जाए, उसे कड़वी बात कहना कहते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, सारंगी वाले ने सारंगी पर खोल चढ़ाया और अपने सिरहाने रखकर सो गया। सारंगी वाले ने अपनी सारंगी पर खोल क्यों चढ़ाया होगा? सारंगी वाले ने अपनी सारंगी को टूटने फूटने तथा गंदगी से बचाने के लिए खोल चढ़ाया। खोल चढ़ाकर चीजों को खराब होने से बचाया जा सकता है। और किन किन चीजों पर खोल चढ़ाया जाता है? रजाई, गद्दे, सोफे, तबला, गिटार, वीणा, बजाने वाले ड्रम इत्यादि पर खोल चढ़ाया जाता है। पेज नंबर सिक्सटी। ऊपर संगीत के बाजों के नाम लिखे हैं। इनमें से कुछ तार छेड़कर बजाए जाते हैं और कुछ हाथ से थाप देकर। इनके नाम सही जगह पर लिखो। तो तार वाले हैं सारंगी, गिटार, इकतारा, गिटार। थाप वाले तबला, ढोलक, डफली। अन्य बांसुरी, हारमोनियम, शहनाई। अब ऊपर लिखे बाजों को जगह जगह पर बजा बजाया जाता है। सोचकर लिखो इन जगहों पर क्या क्या बजाया जाता है। रेलगाड़ी या बस में इकतारा, डफली, बांसुरी। घर या या किसी अवसर पर तो घर या किसी अवसर पर गिटार, ढोलक, हारमोनियम और शहनाई बजाई जाती है। भजन कीर्तन में बांसुरी, हारमोनियम, ढोलक, डफली, सितार। स्कूल में किसी अवसर पर सितार, गिटार, तबला, ढोलक, डफली, बांसुरी, हारमोनियम। पेज नंबर सिक्सटी वन। इस कहानी में मिठास की बात है। तुम्हें कौन कौन सी मीठी चीज़ें अच्छी लगती है? चॉकलेट, टॉफ़ी, फल, आइसक्रीम, हलवा हमें मीठा लगता है। क्या खाने की चीज़ें सिर्फ मीठी ही होती है? मीठे के अलावा उनका और क्या क्या स्वाद होता है? खाने की चीज़ें सिर्फ मीठी नहीं होती है, मीठे के अलावा खट्टा, तीखा, कड़वा इत्यादि भी स्वाद होते हैं। अब नीचे लिखी खाने पीने की चीज़ों का स्वाद के हिसाब से लगाओ। तो यहाँ जो स्वाद है उस हिसाब से चीज़ें हैं आम, नींबू, आंवला, जलजीरा, मिर्च का अचार, अदरक, करेला, नमक, चीनी, शहद, दूध।
बच्चों, अगला सवाल है, नीचे लिखे शब्दों को बोलकर देखो। इन शब्दों को आप इस तरह से बोल सकते हो, बांसुरी, बंसी, हंस हंस। ये आप स्वयं बोलकर करेंगे। तो ये था बच्चों लेसन और उसके प्रश्न और उत्तर। जल्दी मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए लेसन के साथ। कोई भी डाउट हो कमेंट कर कर आप पूछ सकते हैं। And yes, don't forget to like, share and subscribe. Thanks for watching.